evolution निकालने का trick है तो आपका mensal period इतना हंथ इतना दिन से चल रहा है तो आपका evolution कितने कौहंचे दे के होगा वो निकालने का एक है period है देख ओ फॉर्मूला day of evolution рокा वता है जितना दिर्यका mensal cycle होगा कि उसमें से 14th दे minus कर दो जितने दिन का mensual cycle होगा, उसमें से 40th day minus कर देंगे, तो क्या होगा, आपका day of evolution आजाए, कि उस दिन आपका ovulation होने वाला है, ठीके, इस एक question है, total day of mensual cycle आपको 32 दिया हुआ है, ठीके, 32 दिन का mensual cycle दिया हुआ है, तो उसमें आपको day of ovulation निकालना है, तो कैसे करेंगे, देख equal to, क्या दिया है, total day of mensual cycle minus 14, total day of mensual cycle 30 दिया हुआ, 32 दिया हुआ है, 32 दिया हुआ है, 32 दिया हुआ है, total day of mensual cycle, तो 32 में से आपको क्या कर दोगे, 14 बरते, 32 में से आपको 14 minus करना है, समझे है, तो जितना आपका आए यहाँ पर, आपको क्या हो गई, यह हो जाएगे आपके डे ओफ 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 और थारवे दिन आपका क्या हो जाएगा ओफ ओविलेशन हो जाएगा सबसके चाहिए ऐसा ही यह निकाल लेगे जैसे कि आप